हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज के वीडियो में हम 30 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों ये जो Uttar Pradesh daily current affair का वीडियो है ये यूपी के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जैसे UPPSC, RO, ARO, Uttar Pradesh Lekhpal और इसके अलावा up super TET और यूपीएसआई यानी उत्तर प्रदेश के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को रेगुलर जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस वर्ग के विद्यार्थियों के लिए डिजिटल प्रशिक्षण अकादमी की शुरुआत की घोषणा की गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी कैटेगरी के जो छात्र हैं उनके लिए डिजिटल प्रशिक्षण अकादमी की शुरुआत की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय दलित साहित्य अकादमी दिल्ली द्वारा उत्तर प्रदेश के किस व्यक्ति का चयन भगवान बुद्ध राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 के लिए किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, doctor Indu Prakash का। और दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इस PDF में हमने जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक के उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की मंथली PDF डाउनलोड करनी है जैसे जनवरी मंथ, फरवरी मंथ या मार्च मार्च 2022 मंथ की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो pdf ebook है इसमें हमने करंट अफेयर के साथ साथ यूपी जीके के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उसको भी कवर किया है। और दोस्तों इस pdf ebook को डाउनलोड करने में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसान सशक्तिकरण हेतु कितने सोलर पंप उपलब्ध कराने की घोषणा की गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 1 लाख। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट ने नक्सल क्षेत्रों में कितनी 2G mobile साइटों को 4G में अपग्रेड करने के लिए 2426.39 करोड़ रुपए की मंजूरी दी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 2542 2G साइटों को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में बर्ड फ्लू के H3N8 strain के साथ पहला मानव संक्रमण दर्ज किया गया? तो ये जो मामला पाया गया है ये चीन में पाया गया है H3N8 strain का।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय महिला हॉकी टीम की किस पूर्व कप्तान का बेंगलुरु में इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Elvira Brito का। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने मार्च 2024 तक प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों की संख्या बढ़ाकर कितने हजार करने का लक्ष्य तय किया है? तो केंद्र सरकार ने मार्च 2022 तक प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों की जो संख्या है वो बढ़ाकर के दस हजार करने का लक्ष्य तय किया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश के आंद्रे रूबलेफ ने सर्बिया ओपन टेनिस प्रतियोगिता का सिंगल्स खिताब जीता? तो जो आंद्रे रूबलेफ हैं ये रूस के हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि यानी पीएम स्वनिधि योजना को मार्च 2022 से बढ़ाकर के कब तक जारी रखने की मंजूरी दी है? तो जो पीएम स्वनिधि योजना है इसे जो है मार्च 2022 से बढ़ाकर के दिसंबर 2024 तक कर दिया गया है। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के कुमार कार्तिकेय सिंह को किस आईपीएल टीम में शामिल किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Mumbai Indians में। आईपीएल की प्रेस रिलीज के अनुसार मुंबई इंडियंस ने इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में 2022 में जो मोहम्मद अरशद खान हैं इनकी चोटिल हो जाने की वजह से रिप्लेसमेंट के रूप में जो कुमार कार्तिकेय हैं इन्हें साइन किया गया है। दोस्तों जो कुमार कार्तिकेय सिंह हैं ये घरेलू क्रिकेट में मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्होंने अब तक 9 प्रथम श्रेणी मैच पर 19 लिस्ट ए गेम्स और 8 टी ट्वेंटी मैचों में क्रमशः 35, 18 और 9 विकेट लिए हैं। दोस्तों जो कुमार कार्तिकेय हैं ये सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश के निवासी हैं। ये बाएं हाथ के स्पिनर हैं और इन्हें जो है 20 लाख रुपए की कीमत पर मुंबई इंडियंस में शामिल किया गया है। मुंबई इंडियंस 30 अप्रैल को नवी मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में राजस्थान रॉयल्स से भिड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कुमार कार्तिकेय सिंह हैं, ये उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर के निवासी हैं और इनका नाम जो है अभी चर्चा में क्यों है, इसलिए क्योंकि जो मोहम्मद अरशद खान हैं इनकी जगह पर जो है इन्हें शामिल किया गया है मुंबई इंडियंस में कुमार कार्तिकेय सिंह को। और इनसे संबंधित अगर पूछा जाए कि मुंबई इंडियंस में शामिल होने की जो कीमत है इन्हें कितनी दी गई, तो 20 लाख रुपए में इन्हें जो है शामिल किया गया। दोस्तों एक क्वेश्चन आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि आईपीएल 2022 का टाइटल स्पॉन्सर कौन है। ठीक है, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि 2022 में आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर कौन सी कंपनी है, तो ये होगी आपकी टाटा। ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। टाटा जो है ये आईपीएल 2022 का टाइटल स्पॉन्सर है। दोस्तों टाटा ने किसकी जगह ली है? तो वीवो की, क्योंकि पिछली बार जो है वीवो टाइटल स्पॉन्सर कंपनी थी। ठीक है, तो ये दोनों बातें आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अभी वर्तमान में टाटा है और इससे पहले वीवो थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने राज्य सरकार को किस विश्वविद्यालय के अध्यापकों की सेवानिवृत्त आयु बढ़ाने के निर्देश दिए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Sardar Vallabh Bhai Patel कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय मेरठ के अध्यापकों की जो सेवानिवृत्त आयु है उसे बढ़ाने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा कि सरकार स्टैच्यूट में तीन माह में संशोधन कर अध्यापकों की सेवानिवृत्त आयु पैंसठ वर्ष करे और जब तक सरकार निर्णय नहीं लेती तब तक याची को कार्य करने दिया जाए। दोस्तों क्या है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट जो है उसने राज्य सरकार को, इलाहाबाद जो हाईकोर्ट है उसने राज्य सरकार को सरदार वल्लभ भाई पटेल जो कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय मेरठ में है इसके अध्यापकों की सेवानिवृत्त आयु बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। अब दोस्तों क्या है, ऐसा निर्देश क्यों दिया गया है? तो दोस्तों केंद्र सरकार जो है, केंद्र सरकार वो पहले ही निर्देश जारी कर चुकी है कि जो विश्वविद्यालय के जो प्रोफेसर्स हैं उनकी जो सेवानिवृत्त की आयु है वो पैंसठ वर्ष की जाए। दोस्तों एक याची हैं इस विश्वविद्यालय के, उन्होंने याचिका दायर की थी इलाहाबाद हाईकोर्ट में और उनका ये कहना था कि जो उत्तराखंड सरकार है उसने बदलाव कर दिया है, पैंसठ वर्ष कर दिया है जो एज है, और इसके अलावा जो Uttar Pradesh है इसमें भी बदलाव किया जाना चाहिए। लेकिन सरकार की तरफ से क्या कहा गया कि जो उत्तराखंड राज्य है उसने अपना फैसला तो किया है, लेकिन राज्य सरकार जो है उस तरह से फैसला नहीं मानेगी। तो ऐसे में याची का कहना था कि शिक्षा मानक और शर्तें ये जो तय करने का अधिकार है वो केंद्र सरकार है, और केंद्र सरकार ने ऐसा तय किया है कि पैंसठ वर्ष जो है आयु की जाएगी जो प्रोफेसर्स हैं। तो उसी याचिका को लेकर के जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है उसने राज्य सरकार से कहा कि जो आयु है प्रोफेसर्स की सेवानिवृत्ति की वो बासठ से बढ़ा करके पैंसठ वर्ष की जाए। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है उसने किस विश्वविद्यालय को ये कहा, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय मेरठ के अध्यापकों की जो आयु है वो बढ़ा दी जाए, ऐसा निर्देश दिया है। दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट से आपको ध्यान रखना है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो वर्तमान में चीफ जस्टिस हैं वो कौन है, तो राजेश बिंदल। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। राजेश राजेश बिंदल जो है ये वर्तमान में चीफ जस्टिस हैं कहाँ के, इलाहाबाद हाई कोर्ट के। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो है ये चीफ जस्टिस हैं। दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है इसकी स्थापना कब हुई, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है इसकी स्थापना, स्थापना आपको ध्यान रखना है, इसकी स्थापना हुई है सत्रह मार्च, सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ, सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ को दोस्तों ये हुई है आगरा में, आगरा में हुई है। इसके बाद जो है इसे स्थानांतरित किया गया और 1875 में कहाँ पर, प्रयागराज में, प्रयागराज में जो है ये स्थापित किया गया। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश श्रमिक बोर्ड के कर्मियों के मानदेय में कितनी वृद्धि की गई है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 10%। योगी सरकार ने लोक कल्याण संकल्प पत्र में श्रमिकों के लिए जो वादे किए थे वो पूरे करने के लिए एक बड़ा कदम उठाया। सभी पंजीकृत श्रमिकों के मानदेय में 10% की मासिक वृद्धि की गई। 800 से अधिक आउटसोर्सिंग कर्मचारियों को इसका लाभ मिलेगा। इसके साथ ही कन्या विवाह सहायता योजना की राशि को पैंसठ हजार से बढ़ाकर के 1 लाख रुपए किया गया और इसके साथ ही जो निर्माण श्रमिक हैं उनको 1 लाख तक का कोलेट्रल फ्री ऋण प्रदान किया जाएगा। तो दोस्तों ये जो है काफ़ी यहाँ पर अच्छे से ध्यान रखना है कि योगी सरकार ने श्रमिकों के मानदेय में जो सभी पंजीकृत श्रमिक हैं उनके मानदेय में कितने फीसदी की वृद्धि की है, तो 10 फीसदी की जो है वृद्धि की है और इसका जो लाभ है वो 800 से अधिक जो आउटसोर्सिंग कर्मचारी हैं उनको मिलेगा। दोस्तों क्या है कि जो योगी सरकार है उसने लोक कल्याण संकल्प पत्र में ऐसा श्रमिकों से वादा किया था और उसी के तहत जो है अब ये वादा पूरा किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने कि जो पंजीकृत श्रमिक हैं उनके मानदेय में 10% की वृद्धि की जाएगी। तो 800 से अधिक आउटसोर्सिंग जो कर्मचारी हैं उसको इसका जो लाभ मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फ्लाइट स्वदेशी नेविगेशन जो वायुयान संचालन प्रणाली है गगन, उसका उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन बन गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C IndiGo. IndiGo स्वदेशी नेविगेशन जो वायुयान संचालन प्रणाली है गगन, इसका उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन बन गई है। दोस्तों ये जो लैंडिंग कराई गई है ये कहां पर लैंडिंग कराई गई है, तो राजस्थान में किशनगढ़ हवाई अड्डे पर इसकी सफल लैंडिंग कराई गई है। इस नेविगेशन प्रणाली को केंद्र के भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो इंडिगो है ये स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का, स्वदेशी नेविगेशन जो प्रणाली है गगन, इसका उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन बन गई है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना है इंडिगो। दोस्तों इसका जो विकास किया है, जो गगन वायुयान संचालन प्रणाली है गगन का, इसका जो विकास किया है वो किसने किया है, तो इसका विकास किया है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने संयुक्त रूप से इसका विकास किया है। तो इसरो से आपको एक क्वेश्चन अच्छे से ध्यान रखना है कि इसरो की जो स्थापना है ये कब हुई है, तो 15 अगस्त, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। और इसरो के वर्तमान में चीफ कौन है, तो चीफ का नाम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एस सोमनाथ इसरो के चीफ हैं। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, एस सोमनाथ जो है ये इसरो के चीफ हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने कच्चे और रिफाइंड दोनों तरह के ताड़ के तेल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, इंडोनेशिया ने। इंडोनेशिया ने कच्चे और रिफाइंड दोनों तरह के ताड़ के तेल पर निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया। भारत दुनिया में खाद्य तेल का सबसे बड़ा आयातक देश है, वहीं इंडोनेशिया पाम ऑयल का सबसे बड़ा निर्यातक है। दोस्तों जो भारत है ये अपने कुल आयात का 70% पाम ऑयल जो है ये इंडोनेशिया से खरीदता है, वहीं 30% जो पाम ऑयल है ये मलेशिया से खरीदता है। तो अभी जो है इंडोनेशिया ने कच्चे और रिफाइंड दोनों तरह के ताड़ के तेल पर निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। दोस्तों इंडोनेशिया से आपको संबंधित ध्यान रखना है कि इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है, तो जकार्ता इंडोनेशिया की कैपिटल है। और इंडोनेशिया की करेंसी क्या है, तो इंडोनेशियन रुपया इंडोनेशिया की करेंसी है। और इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट कौन है, तो जोको विडोडो इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट हैं। और अभी जो है इंडोनेशिया ने रिफाइंड और कच्चे तेल जो है दोनों तरह के ताड़ के तेल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में एक कैंसर उपचार केंद्र का उद्घाटन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, असम में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में असम के डिब्रूगढ़ जिले में एक कैंसर उपचार केंद्र का उद्घाटन किया। इस केंद्र का निर्माण राज्य सरकार और टाटा ट्रस्ट के संयुक्त उपक्रम असम कैंसर केयर फाउंडेशन ने किया है। डिब्रूगढ़ का यह केंद्र ACCF द्वारा यानी असम कैंसर केयर फाउंडेशन द्वारा विकसित किए जा रहे 17 चिकित्सा केंद्रों में शामिल है। तो दोस्तों यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम में कहाँ पर किस जिले में एक कैंसर उपचार केंद्र का उद्घाटन किया, तो असम के डिब्रूगढ़ में एक कैंसर उपचार केंद्र का उद्घाटन किया है। दोस्तों असम की यहाँ पर बात है तो असम के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले मैप में देखेंगे कि असम है कहाँ पर। तो मैप में यहाँ पर हम देख सकते हैं ये है असम। दोस्तों जो असम है ये भारत के किन किन राज्यों की सीमा को साझा करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश है, इसके साथ ही यहाँ पर नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और यहाँ पर यह गया है क्या, वेस्ट बंगाल। तो ये सारे राज्य हैं जिनकी सीमा को साझा करता है असम। दोस्तों असम की कैपिटल क्या है, तो दिसपुर असम की कैपिटल है। असम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा और असम के गवर्नर जगदीश मुखी। दोस्तों असम में लोकसभा सीटों की संख्या 14 है और राज्यसभा सीटों की संख्या 7 है। चलिए असम से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि भारत में पहला तेल का कुआं ये कहां पर जो है खोजा गया? तो ये खोजा गया है दोस्तों असम में, और असम में किस जिले में? तो डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़, असम के डिब्रूगढ़ में जो है भारत का पहला तेल का कुआं खोजा गया है। अगला क्वेश्चन ध्यान रखना है, भारत का पहला 100% शुद्ध ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट कहां पर ये स्थापित किया गया? तो भारत का पहला 100% शुद्ध ग्रीन जो हाइड्रोजन प्लांट है ये असम में स्थापित किया गया है। कहां पर? असम में स्थापित किया गया है। और दोस्तों किसके द्वारा? तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा, ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा जो है ये स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन ध्यान रखना है, माजुली द्वीप। दोस्तों कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि माजुली द्वीप जो है ये किस नदी पर है? तो जो माजुली द्वीप है ये असम में है। सबसे पहली बात तो ध्यान रखना है असम, और किस नदी पर है तो ये आपको ध्यान रखना है ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी पर है माजुली द्वीप। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगला क्वेश्चन है कि नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? तो दोस्तों नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला देश का पहला राज्य बना है असम। और किस नदी पर सबसे पहली बार जो है night navigation mobile app launch किया गया? तो ये भी आपको ध्यान रखना है ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी पर जो है सबसे पहली बार night navigation mobile app launch किया गया। तो असम से रिलेटेड ये सारी बातें आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, यूक्रेन युद्ध के बीच निम्न में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, रूस। यूक्रेन युद्ध के बीच रूस संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने 27 अप्रैल 2022 को यूक्रेन पर हमले को लेकर मॉस्को की सदस्यता को निलंबित करने के लिए वोटिंग से एक दिन पहले ये जानकारी दी। यूएनडब्ल्यूटीओ यानी संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन एक अंतर सरकारी निकाय है जो पर्यटन को बढ़ावा देता है और राष्ट्रों के बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की सुविधा प्रदान करता है। तो यहां से आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि हाल ही में यूक्रेन युद्ध के चलते जो है रूस को संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन पर्यटन निकाय से हटा दिया गया है। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, रूस को हटाया गया है। अगला क्वेश्चन है, सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन नैस्कॉम ने किसको 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Krishnan Ramanujam को। सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन नैस्कॉम ने टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के वरिष्ठ कार्यकारी कृष्णन रामानुजम को 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया। इससे पहले कृष्णन संगठन के उपाध्यक्ष थे। वह भारत में एक्सचेंजर की वरिष्ठ प्रबंध निदेशक रेखा एम मेनन का स्थान लेंगे। मेनन 2021-22 में नैस्कॉम की चेयरपर्सन रही। नैस्कॉम ने माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के अध्यक्ष अनंत माहेश्वरी को 2022-23 के लिए उपाध्यक्ष नियुक्त किया। तो दोस्तों यहां से आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन जो नैस्कॉम है तो इसने जो है किसे अपना चेयरमैन नियुक्त किया है 2022-23 के लिए? तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के जो वरिष्ठ कार्यकारी हैं कृष्णन रामानुजम, इन्हें जो है 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया गया है। किसका? नैसकॉम का। अच्छे से ध्यान रखना है कि नैसकॉम के अध्यक्ष कौन हो गए हैं, तो कृष्णन रामानुजम नैसकॉम के अध्यक्ष हो गए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य का जामताड़ा जिला हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बन गया है? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी है, झारखंड। झारखंड का जो जामताड़ा जिला है ये देश का एकमात्र ऐसा जिला बन गया है जहां पर सभी ग्राम पंचायतों में सामुदायिक पुस्तकालय है। लगभग 8 लाख की आबादी वाले इस जिले में 6 ब्लॉक के तहत कुल 118 ग्राम पंचायतें हैं और प्रत्येक पंचायत में एक सुसज्जित पुस्तकालय है जो सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक छात्रों के लिए खुला रहता है। दोस्तों इसके अलावा करियर परामर्श सत्र और प्रेरक कक्षाएं भी यहाँ पर निःशुल्क आयोजित की जाती हैं। कभी-कभी जो आईएएस और आईपीएस अधिकारी हैं वो भी यहाँ पर छात्रों का मार्गदर्शन करने के लिए पुस्तकालय का दौरा करते हैं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन अच्छे से ध्यान रखना है, ये आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि देश का एकमात्र ऐसा जिला कौन सा बन गया है जहां पर सभी ग्राम पंचायतों में सामुदायिक पुस्तकालय है। तो झारखंड का ये जामताड़ा जिला है जो कि देश का एकमात्र ऐसा जिला बना जहां पर सभी ग्राम पंचायतों में सामुदायिक पुस्तकालय है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री जे डी रिम्बाई का निधन हो गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मेघालय। और यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं ये थे मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री जे डी रिम्बाई जिनका हाल ही में निधन हो गया। दोस्तों मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री हैं जेम्स ड्रिंगवेल रिम्बाई, इनका 88 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इनका जो जन्म है वो 26 अक्टूबर 1934 को मेघालय में हुआ था। मेघालय सरकार ने 21 अप्रैल से 23 अप्रैल 2022 तक 3 दिनों की राजकीय शोक की घोषणा की थी। उनके दुखद और आकस्मिक निधन के लिए सम्मान का प्रतीक के तौर पर जो है ये शोक की घोषणा की गई थी। उन्होंने सन 1982 में चुनावी राजनीति में प्रवेश किया था और जिरांग निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा का चुनाव लड़ा, उसमें उन्होंने जीत हासिल की थी। अनुभवी राजनेता रिम्बाई 15 जून 2006 को मेघालय के मुख्यमंत्री चुने गए और मार्च 2007 तक बतौर मुख्यमंत्री अपनी सेवा दी। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछा जाए कि जेम्स ड्रिंगवेल रिम्बाई ये किस क्षेत्र से संबंधित थे, तो राजनीति से। ये किस राज्य के थे, तो मेघालय से ये संबंधित थे, यानी मेघालय में इनका जन्म हुआ। और ये किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे, तो मेघालय के ये पूर्व मुख्यमंत्री रहे थे। 15 जून 2006 को ये जो है मेघालय के मुख्यमंत्री बने थे। तो ये आपको यहाँ से अच्छे से ध्यान रखना है, जेम्स ड्रिंगवेल रिम्बाई।
तो दोस्तों ये थे 30 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि देश का पहला अमृत सरोवर उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनकर के तैयार हुआ। इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, रामपुर। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही जवाब किया। और मैं आपसे हर रोज कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के दौरे के समय दूधवाणी नामक एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन का उद्घाटन किया? तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.